सरकारी अस्पताल में तिरपाल ओढ़े मिली प्रसूता को देख ड्यूटी डॉक्टर पर बिफरे विधायक कैलाश कुशवाहा।
बेडशीट नहीं मिली।
डॉक्टर की लापरवाही पर जनप्रतिनिधि के डांटने पर चरितार्थ करती कहावत, एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी। आखिर क्या जनता के साथ हो रही बदसलूकी पर भी न भड़के विधायक? डॉक्टर ने लापरवाही पर माफी तो छोड़ो, उल्टा अस्पताल ही कर दिया बंद। आज हम आपको दिखाते हैं कि आखिर क्यों कुछ जगह नौकरशाही इतनी हावी हो चुकी है कि जनता चाहे मर रही हो, लेकिन जनता को सहूलियत के नाम पर शासन प्रशासन द्वारा मुहैया सुविधाओं को भी उपलब्ध कराने में उन नौकरशाहों को दिक्कत आ रही है। इतनी बड़ी दिक्कतों के बावजूद भी अगर कोई जनप्रतिनिधि सवाल उठाता है तो उससे माफी मांगने की बात तो दूर, उल्टा हड़ताल पर चले जाना ज्यादा उचित समझा जाता है। पूरा मामला बैराड़ नगर के सरकारी अस्पताल का है, जहां गुरुवार को पोहरी विधायक कैलाश कुशवाह औचक निरीक्षण के लिए पहुंचे, जहां अस्पताल में कई अव्यवस्थाएं विधायक को देखने को मिली। अस्पताल में भर्ती एक प्रसूता महिला को अस्पताल प्रबंधन ने कंबल तक नहीं दिया, तो मजबूरी में प्रसूता महिला को प्लास्टिक के कट्टों से बनी चादर को ओढ़कर ठंड से बचाव करना पड़ा। आखिर ये बात कहाँ तक सही है कि जब गरीब जनता के बीच के लोग आज अस्पताल में 10 से 12 डिग्री के टेम्परेचर में कड़कड़ाती ठंड में आखिर क्यों प्लास्टिक की कट्टों की चादर में ठंड बचा पाएंगे? ये जिम्मेदारी आखिर किस डॉक्टर या किस अधिकारी की बनती है? क्या इस बात पर किसी जनप्रतिनिधि का सवाल उठाना गलत है? क्या बैराड़ नगर के सरकारी अस्पताल के डॉक्टर नवोदित अवस्थी, जो कि माफी मांगने की बजाय हड़ताल पर चले गए, क्या ये सही है? अस्पताल में डॉक्टर और स्टाफ के हड़ताल पर जाने की खबर जैसे ही नवनिर्वाचित विधायक कैलाश कुशवाहा को लगी तो उन्होंने कहा कि उनका ऐसा कहना नहीं था। अस्पताल में व्यवस्थाएं और गरीबों को परेशान होता देख उनके मुंह से निकल गया। अगर किसी को ठेस पहुंची है तो मैं अपने शब्द वापस लेता हूं। साथ ही अपेक्षा करता हूं कि अस्पताल के डॉक्टर और स्टाफ भी मरीज के प्रति अपने व्यवहार और व्यवस्थाओं में सुधार लाएंगे। इस तरह से नवनिर्वाचित विधायक कैलाश कुशवाहा ने अपनी दरियादिली दिखाई।
निरीक्षण किया था, हालांकि वहाँ अव्यवस्थाओं को लेके आप की कुछ कहासुनी भी हो गई थी, उसे लेके आपका क्या कुछ कहना है? और डॉक्टर भी अपनी मांगों पे अड़े हुए हैं।
मैं हॉस्पिटल पहुंचा तो वहाँ काफ़ी अव्यवस्थाएं पाई गई, इसलिए मेरा ऐसा कोई मन नहीं था कि मैं गलत शब्द बोलूँ। अगर मैंने किसी को ठेस पहुंची हो तो मैं अपने शब्द वापस लेता हूं और निवेदन भी करता हूं कि आगे मैं भी ध्यान दूंगा, वो भी ध्यान दें।